Hello students, so in this video I will be talking about enol content. बहुत सारे स्टूडेंट्स को Enol Content में दिक्कत होती है, वो बहुत बार हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना के देखते हैं या उसकी स्ट्रक्चर चेंज करके देखते हैं, बट आंसर नहीं मिल पाता है। तो मैं डायरेक्ट आपको ट्रिक बता रहा हूँ जिस बेसिस पर आप Enol Content को ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो अच्छा ट्रिक के बाद में हम लोग कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे और आप कोशिश करना कि इस Video को पॉज करके उन्हें सॉल्व करें एक बार ट्रिक को सीखने के बाद में। तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो Enol Content होता है वो हमेशा हमेशा डाई कीटोन का होता है। अगर कहीं पर भी आपके पास में डाई कीटोन है तो उसका Enol Content हमेशा जो है वो मैक्सिमम होता है। मतलब डाई कीटोन का मतलब क्या है, जिसमें दो सी डबल बॉन्ड ओ हो। उसके बाद में होता है कीटो एल्डिहाइड का, मतलब जिसमें आपके पास में सी डबल बॉन्ड ओ भी होगा और सी एच ओ बॉन्ड भी होगा। उसके बाद आपके पास में होता है सिंपल वन जिसमें कीटो ग्रुप हो उसका, और फाइनली एल्डिहाइड का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आप सभी को पता होनी चाहिए कि सबसे ज़्यादा जो Enol Content होता है वो होता है डाई कीटोन का, then keto aldehyde, then ketone and finally aldehyde. अब ये हमारे पास में एक क्वेश्चन है, इसमें आपको Enol Content का ऑर्डर बताना है। तो आप देखिए एक बार, डाई कीटो, डाई कीटोन इसमें से जो डी ऑप्शन है, जो डी ऑप्शन आपको दिख रहा है वो एक डाई कीटोन है, उसमें दो सी डबल बॉन्ड ओ है। तो सबसे ज़्यादा Enol Content किसका हो जाएगा, डी ऑप्शन का। उसके बाद में, उसके बाद में होता है कीटो एल्डिहाइड का। तो यहाँ पर ये जो फर्स्ट ऑप्शन है इसमें कीटो ग्रुप भी है और एल्डिहाइड ग्रुप भी है, तो उसके बाद में ए हमारे पास में होगा। Then ketone का, तो कीटोन आपके पास में बी है, बी, और सबसे लास्ट में आपके पास में एल्डिहाइड आ जाएगा, that is the C. तो इस तरीके से आप Enol Content को फाइंड आउट कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर हमारे पास में कीटो के साथ में एस्टर भी है। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको डाई कीटोन को देखना है। तो डाई कीटोन यहाँ पर सी भी है और डी भी है, लेकिन फिनाइल सब्स्टिट्यूटेड डाई कीटोन, जो फिनाइल सब्स्टिट्यूटेड डाई कीटोन होगा वहां पर Enol Content ज्यादा होगा। तो ये दोनों ही आपके पास में डाई कीटोन थे, सी भी डाई कीटोन था और डी भी डाई कीटोन था, लेकिन डी क्या है, फिनाइल सब्स्टिट्यूटेड डाई कीटोन। तो फिनाइल सब्स्टिट्यूशन में Enol Content बढ़ जाता है, तो डी आएगा, then सी। अब यहाँ पर ए वाले में, ए में देखा जाए तो दोनों ही ग्रुप जो आपके पास में वो एस्टर है, जबकि बी में साथ में कीटो ग्रुप भी है एस्टर के साथ में। तो जब भी आपके पास में कीटो ग्रुप का इंट्रोडक्शन होता है तो Enol Content बढ़ जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो D, C, then B and finally A. सबसे आखिर में आपके पास में ए आएगा।
ठीक है, तो सबसे ज़्यादा Enol Content किसका हो गया यहाँ पर? सबसे पहले हम लोग बोल रहे हैं डाइकीटोन विद फिनाइल सब्स्टिट्यूशन, यहाँ पर फिनाइल सब्स्टिट्यूशन के साथ में डाइकीटोन है, उसके बाद में सिंपल डाइकीटोन, ठीक है, then we have keto ester, this is the keto ester, ठीक है, it is the keto ester, ठीक है, और फाइनली हमारे पास में आएगा डाई एस्टर, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, ये आपको पता ही है। दिस इज द, ये, ये जो दिख रहा है इट इज इथाइल एसिटो एसिटेट। अगला क्वेश्चन इसी के ऊपर बेस्ड है, देखते हैं एक बार। क्वेश्चन है enol content of ethyl acetoacetate, इसका ऑर्डर जो है सबसे ज़्यादा Enol Content किसमें होगा? तो आपको पता होना चाहिए enol content, enol content is favoured by, enol content is favoured by non polar solvent, okay. तो यहाँ पर आपके पास में जो नॉन पोलर सॉल्वेंट है वो बेंजीन है। तो सबसे ज़्यादा जो Enol Content होगा वो किस में होगा? बेंजीन में होगा। उसके बाद बेंजीन के बाद कम पोलर कौन है? एसीटोन, क्योंकि इसमें कोई, आ, it is not a polar protic solvent, is polar aprotic solvent. Then we have methanol. Methanol आपके पास में क्या होता है? पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होता है। और फिर आपके पास में आएगा वाटर, जो कि हाईली पोलर और प्रोटिक दोनों सॉल्वेंट है। तो आज के लिए इतना ही है, होपफुली आपको समझ में आया होगा और आप, अ, कृपा करके कोशिश करें कि NEETkaka ऐप को आप डाउनलोड करें और वहाँ से और ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करें। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you.